नमस्कार, स्वागत है आपका JJN News में और आपके साथ मैं हूं गणेश। मोबाइल सिम कार्ड के लिए नए नियम कायदे जारी कर दिए गए हैं। आपको बता दें, भारतीय दूरसंचार नियामक प्राधिकरण यानी TRAI ने 15 मार्च 2024 को नए नियम जारी किए थे, जो आज से पूरे देश में लागू हो जाएंगे। TRAI का कहना है कि नियमों में बदलाव से धोखाधड़ी की घटनाओं को रोका जा सकता है। हालांकि आम यूजर को इससे परेशानी का भी सामना करना पड़ सकता है। बता दें, SIM Port करवाना अब आसान नहीं बल्कि मुश्किल होने वाला है। दरअसल TRAI ने सिम नंबर बदलने को लेकर नए नियमों को जारी कर दिया है। मोबाइल फ़ोन नंबर को एक नेटवर्क से दूसरे नेटवर्क में बदलवाने के लिए अब यूजर्स को मुश्किलों का सामना करना होगा। बता दें, हाल ही में कई ऐसे मामले देखे गए हैं जिसमें लोगों की निजी जानकारी का इस्तेमाल कर उनका SIM Port कर दिया गया। इस पर रोकथाम लगाने के लिए TRAI ने SIM Port के नए नियम बनाए हैं, जिससे यूजर्स की डिटेल सुरक्षित रहें। बता दें, यूजर्स को पहले की तरह आसानी से एक सिम कार्ड से दूसरा कंपनी सिम कार्ड बदलने का मौका अब नहीं मिलेगा, बल्कि पहले एक आवेदन जमा करना ज़रूरी होगा। इसके बाद यूज़र को प्रक्रिया के तहत इंतज़ार करना होगा। नए नियमों में पहले अपनी पहचान से संबंधित दस्तावेज देने होंगे, साथ ही वेरिफिकेशन प्रक्रिया को अपनाना होगा। फ़ोन नंबर पर वेरिफिकेशन के लिए एक OTP भेजा जाएगा जो SIM Port के दौरान यूज़ होगा। इसके अलावा नए नियमों में एक यूज़र को एक आईडी से एक ही सिम मिलेगी। इसके साथ ही TRAI ने दूरसंचार विभाग को नई सेवा शुरू करने की सिफारिश की है, जिसमें हर आने वाली कॉल का नाम मोबाइल उपयोगकर्ता के हैंडसेट पर प्रदर्शित होगा, चाहे नाम संपर्क सूची में सहेजा गया हो या नहीं। इससे धोखाधड़ी की घटनाओं पर काबू पाया जा सकेगा। फिलहाल के लिए इस खबर में इतना ही। बाकी की तमाम खबरों के लिए आप देखते रहिए JJN News। धन्यवाद।